आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है nandankanan vlog में। अभी विंटर्स का टाइम है, बेस्ट टाइम रहता है nandankanan घूमने के लिए। फिलहाल टाइम हुआ है एट थर्टी, आठ बजे से लेके साढ़े चार बजे तक खुला रहता है एंट्री करने के लिए। विंटर्स में पाँच बजे तक घूम सकते हो। एंट्री फी रहता है nandankanan का फिफ्टी रुपीज़। तीन साल से ऊपर के जो रहते हैं, तीन साल से अगर नीचे हो तो आपके लिए कोई भी चार्ज नहीं है बच्चों का। और उसके साथ साथ बहुत ही डिफरेंट चार्जेस रहता है, जैसे कि बैटरी कार अगर आप लोग लोगे तो एटी रुपीज़ पर पर्सन। उसके अलावा आप लोग जंगल सफारी रह सकते हो, उसका रेट्स वगैरह सब मैं डाल दूंगा। सिक्सटी फाइव रुपीज़ शायद रहता है। रोप वे ले सकते हो, उसका price around one twenty rupees है। उसके साथ साथ और एक अट्रैक्शन है टॉय ट्रेन, बच्चों के लिए अच्छा है, फिफ्टी रुपीज़ पर पर्सन। तो बहुत सारे चीज़ आप लोग अंदर आके ही आप लोगों को टिकट बुक करना पड़ेगा, बाहर खाली एंट्री का ही टिकट बुक होता है। तो जी ये रहा nandankanan का एंट्री, और आप लोगों को राइट साइड में टिकट मिल जाएगा। वहाँ पे प्लास्टिक वगैरह रखना, प्लास्टिक बोतल अगर आपके पास है तो आपको यहाँ पे सबमिट करना होगा। यहाँ पे आप लोगों को आगे ए टी एम और क्लॉक रूम वगैरह बैग रखने के लिए मिलेगा। उसके बाद और एक एंट्री शुरू होता है। तो जी टिकट के साथ यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक एंट्री होता है और एंटर करते ही आप लोगों को राइट में मिल जाएगा nandankanan का ज़ू, जहाँ पे आप लोग मस्ट विजिट करना। इसके बारे में मैं आपको कुछ देर बाद बताऊंगा। फर्स्ट अट्रैक्शन nandankanan घुसने के बाद ये वाला फाउंटेन, यहाँ पे बहुत सारे लोग आप लोगों को फोटो खींचते हुए मिलेंगे। तो फाउंटेन से आप लोग अगर nandankanan पूरा घूमना चाहते हो तो लेफ्ट साइड जाना, वहीं से शुरू होता है प्रॉपर घूमने के लिए। फाउंटेन से लेफ्ट साइड अगर आप लोग जाओगे तो यहाँ पे आप लोगों को टाइगर, लायन, उसके बाद बियर वगैरह सब दिखेंगे। अगर बच्चों को लेके आते हो तो बहुत ही बढ़िया जगह है, क्योंकि बच्चे गार्डन में खेल भी सकते हैं और बहुत सारे एनिमल्स को देख भी सकते हैं। ऐसे जगह जगह में आप लोगों को पेड़ के नीचे बैठने के लिए ऑप्शन मिलेगा, बच्चों का जो प्ले ग्राउंड है। और यहाँ पे कुछ शेड जैसा बना हुआ रहता है। तो फर्स्ट अट्रैक्शन में आके पहुंच चुके हैं स्लॉथ बियर।
Tiger lion देखने के बाद कुछ टाइम के बाद आपको एलिफेंट का सेक्शन मिलेगा, उसके पास ही आप लोगों को टॉयलेट मिलेगा। फ्री टॉयलेट है, बहुत ही नीट एंड क्लीन है, लेडीज़ जेंट्स दोनों के लिए है। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हो तो आपके लिए भी प्रॉपर रोड बनाया गया है। ये ऐसा रोड है बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स के लिए। टॉयलेट के थोड़े देर चलते ही आप लोगों को यहाँ पे drinking water mineral R O मिल जाएगा। यहाँ पे ये टाइगर आपको रेस्ट करता हुआ दिख रहा होगा। यहाँ पे मैं पूछ रहा था जो रेंजर वगैरह है, बता रहे थे कि इनका मर्जी, कभी कभी खेलते हैं कभी कभी सोते हैं। मॉर्निंग के टाइम ठंड जब रहता है थोड़ा सोते हैं, खाने के बाद थोड़ा एक्टिव होते हैं। तो आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कब एक्टिव है और कब चल रहे हैं और रोर कर रहे हैं। इंडिया का सेकेंड लार्जेस्ट जू है nandankanan, अराउंड चार सौ हेक्टेयर्स में फैला हुआ है। आप लोगों को बहुत चलना पड़ेगा, ऐसे ही छोटे छोटे शेल्टर्स रहेंगे, आप लोग रेस्ट कर सकते हो, पानी पी सकते हो। और मेरे पीछे जो रोड जा रहा है वो जा रहा है टाइगर सफारी के लिए। आप लोगों को सफारी एक साथ टाइगर का, हर्बीवोरस डियर वगैरह का, बियर का और लायन का होता है। बहुत ज़्यादा लकी रहते हो तब जानवर दिखे, वरना इतना दिखते नहीं है, यूज में रहता है। तो काइंडली आप लोग यहाँ पे ही सब वेस्ट वगैरह डालें, क्योंकि बहुत ही साफ सफाई मेंटेन किया जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे nandankanan में आप लोगों को बी ओ वी स्टॉप मिल जाएगा। ये B O V stop three है, जिराफ स्क्वायर। बी ओ वी मतलब बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल। अगर एट्टी रुपीज़ देके आप बैटरी कार में जा रहे हो तो ऐसे स्टैंड बना गया है, वहाँ पे आप लोग घूमने के बाद वेट कर सकते हो। नेक्स्ट गाड़ी आएगा आपको पिकअप करके लेगा। शुरू होता है जंगल सफारी। यहाँ पे बसेस वगैरह सब साफ हो रहा है। वहाँ अंदर आप लोग जाओगे तो आप लोगों को टिकट मिल जाएगा। सिक्सटी फाइव रुपीज़ है नॉन ए सी बस का और ए सी बस का हंड्रेड रुपीज़। यहाँ पे है रेप्टाइल पार्क, सांप वगैरह आप लोगों को दिख जाएंगे, घड़ियाल वगैरह। I love Nandankanan का स्टैंड मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग आके फोटो वोटो खींच सकते हो। और उस तरफ जाओगे तो जाके टाइगर सेक्शन में कनेक्ट होता है। डियर वगैरह कुछ कुछ रहते हैं और नॉक्टर्नल जो कि रात में जागते हैं वो सब जानवर आपको मिल जाएंगे। तो ये वाला भी बहुत ही इंटरेस्टिंग सेक्शन है, नॉक्टर्नल है। यहाँ पे जो एनिमल्स रात को घूमते हैं उनका सेक्शन बनाया गया है। आप लोगों को बहुत सारे आउल मिल जाएंगे यहाँ पे। नॉक्टर्नल के बाद यहाँ पे एक मैमल सेक्शन है, यहाँ पे जरूर आना।
बहुत ही बढ़िया एनिमल्स आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे। रेप्टाइल का एंट्रेंस बहुत ही बढ़िया है, एक बहुत बड़ा आप लोगों को डायनासोर जैसे मिल जाएगा। तो वहाँ से रेप्टाइल सेक्शन से आने के बाद रोपवे और टॉय ट्रेन का आप लोगों को एरिया मिल जाएगा। तो टॉय ट्रेन का टिकट का चार्ज फिफ्टी रुपीज़ है अडल्ट हो, और थ्री टू ट्वेल्व ईयर्स के लिए थर्टी रुपीज़। ट्रेन का टाइमिंग यहाँ से होता है एंट्री टॉय ट्रेन के लिए। तो यहाँ पे टिकट काउंटर है रोपवे का, वन ट्वेंटी रुपीज़। यहाँ से लेके ऊपर जाओगे बॉटनिकल गार्डन तक रोपवे आपको लेके जाता है। तो यहाँ से होता है रोपवे का एंट्री। आज दिन का मैं फर्स्ट कस्टमर हूँ, आपको एक्सपीरियंस अच्छे से शेयर करेंगे। तो गाइज nandankanan का रोपवे फाइनली इनॉग्रेट हो चुका है और ये रहा उसका टिकट और ये वाला बॉटनिकल गार्डन का, और बॉटनिकल गार्डन का ट्वेंटी रुपीज। तो ये रोपवे का केबिन में मैं अकेला हूँ, आज का दिन का फर्स्ट कस्टमर हूँ मैं। अगर आप एक लोग भी हो तो भी स्टार्ट करते हैं। जब मैं बचपन में था तब रोपवे में गया था, उसके बाद बहुत सालों के बाद रीस्टार्ट हो रहा है nandankanan का। तो यहाँ पे सीट्स मिल जाएंगे, तीन लोग आराम से बैठ सकते हो। ये वाला है रोपवे का गेट और उसके साथ यहाँ पे आप लोगों को फैन मिल जाएगा। तो ये शुरू हुआ अपना जर्नी रोपवे में। नीचे कांजिया लेक है और यहाँ पे लिखा गया है कि रोपवे को बीच में थर्टी सेकेंड्स के लिए रोका जाएगा व्यू का नज़ारा एंजॉय करने के लिए। उस तरफ जाके बॉटनिकल गार्डन में पहुंचेंगे। ये दूसरा रोपवे और ये नीचे है कांजिया लेक, यहाँ पे बोटिंग वगैरह भी हो रहा है। वन ट्वेंटी रुपीज थोड़ा ज्यादा लगेगा, लेकिन एक टाइम के लिए अगर आ रहे हो तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इतना। आपको व्यू वैसे भी खाली कांजिया लेक का ही मिलेगा आपको, लेफ्ट में भी राइट में भी। तो गाइज यहाँ पे रोप वे को स्टॉप कर दिया गया है थर्टी सेकेंड के लिए व्यू का नज़ारा एंजॉय करने के लिए। दूर दूर तो कांजिया लेक दिखाई दे रहा है। हो रहा है अपना लैंडिंग, नीचे की तरफ बॉटनिकल गार्डन की तरफ जा रहे हैं।
तो यहाँ पे भी बॉटनिकल गार्डन में भी आप लोगों को टिकट का ऑप्शन मिलेगा। ये रहा रोपवे, इस तरफ जाएंगे तो बॉटनिकल गार्डन, इसका भी मैंने टिकट कराया है। तो जी बॉटनिकल गार्डन से अपना वापसी जर्नी रोपवे में शुरू हो चुका है। तो वो रहा लेफ्ट साइड में ग्लास हाउस बॉटनिकल गार्डन का, और इस तरफ राइट साइड से अगर आप जाते तो आप लोगों को रोज़ गार्डन और बटरफ्लाई गार्डन मिल जाता। अपने को दिख गया कांजिया लेक का व्यू, इस तरफ बॉटनिकल गार्डन, उस तरफ nandankanan. आप लोग nandankanan से बॉटनिकल गार्डन या फिर बॉटनिकल गार्डन से nandankanan भी जा सकते हो। बीच में स्टॉप कर सकते हो या फिर बिना स्टॉप के भी आप जा सकते हो। रोपवे के सामने भी आप लोगों को टॉयलेट्स मिल जाएगा, सबके लिए है यहाँ पे, अगर कोई फिजिकली चैलेंज्ड है, लेडीज़ जेंट्स सबके लिए। और एक चीज़ बढ़िया है कि टॉयलेट वगैरह बहुत ही ज़्यादा क्लीन रहता है, तो ऐसा नहीं कि नॉर्मल जो रहता है यूज़ नहीं कर पाते, यहाँ पे आप लोग आराम से यूज़ कर पाओगे nandankanan का टॉयलेट्स। तो टिकट प्राइस आप लोगों ने देख लिया। यहाँ पे आप लोग बोटिंग भी कर सकते हो रोपवे के पास, तो अराउंड हाफ एन आवर ऐसे रहता है इसका टाइम। आ सकते हो डबल बोट, फोर बोट, आपका मर्जी, अगर चाहो तो बोटिंग भी कर सकते हो कांजिया लेक में। तो जी I love Nandankanan stand के बाद एक कैंटीन मिलेगा और बेबी केयर हाउस मिलेगा, बच्चों को भी लेके आ सकते हो। ये रहा nandankanan का स्टैंड। तो वो सीधा रहा एंट्री गेट, बैटरी गाड़ी का लाइन आप लोग देखो। यहाँ पे है बर्ड्स और एक्वेरियम का सेक्शन। तो nandankanan में जब भी आओ ये वाला सेक्शन बिल्कुल भी मिस मत करना, वॉक थ्रू एवियरी। यहाँ पे वॉक थ्रू एवियरी में आप लोगों को चिड़िया वगैरह ऐसे ही उड़ते खुले में मिल जाएंगे, पिंजरे में नहीं रहते, आपके पास से भी जाएंगे। एक छोटा सा फाउंटेन चलता है।
ऐसे ही फीडिंग जगह बनाया गया है पैरट्स वगैरह के लिए। लैंड बर्ड सेक्शन के बाद आप लोगों को बुद्धा स्टैचू मिलेगा। बुद्धा स्टैचू के पास ही आप लोगों को एक्वेरियम मिल जाएगा। एक्वेरियम बहुत ही बढ़िया है, लेकिन इसका कुछ एंट्री फी नहीं है, तो आप लोग इसे मिस मत करना। ज़ू एंटर करने के बाद राइट हैंड साइड को आओगे तो आप लोगों को पीछे ओ टी डी सी का रेस्टोरेंट मिलेगा, बढ़िया फूल का गार्डन भी मिलेगा। अगर आप चाहो थाली वगैरह सब मिलता है, खा पाओगे। अंदर एक कैंटीन था, वो कभी कभी खुलता है, कभी कभी नहीं खुलता। अगर लंच वगैरह करना हो तो ओ टी डी सी में कर सकते हो। तो जी ज़ू म्यूज़ियम में आप लोगों का स्वागत। ज़ू म्यूज़ियम में आप लोगों को ओरंगुटन का ओरिजिनल स्केलेटन मिल जाएगा। म्यूज़ियम में आप लोगों को स्पेसिमेन मिल जाएगा। ये जो आप लोग देख रहे हो लायन, एलिफेंट, पैंगोलिन, बबून, ये सब का ओरिजिनल स्पेसिमेन है। ये रहा एक टाइगर कप का, गाय, लेपर्ड, स्लॉथ बियर, ये वाला एक जेब्रा। और यहाँ पे आप लोगों को अंडे भी मिल जाएंगे ऑस्ट्रिच और एमू वगैरह के। तो इसके लिए आप लोग ज़ू म्यूज़ियम मिस मत करना। शॉप है यहाँ पे, अगर आप लोग चाहो कपड़ा वगैरह nandankanan का, कैप वगैरह, बच्चों के लिए टॉयज़ वगैरह ले सकते हो। nandankanan zoo में आप लोगों को ऑलमोस्ट हर जगह में टॉयलेट वगैरह मिल जाएंगे, वाटर कूलर मिल जाएंगे। होप करता हूँ कि आप लोगों को ये nandankanan का टूर अच्छा लगा होगा। तो आप लोग हाथ में मिनिमम चार घंटा ऐसे लेके आओगे तो पूरा कवर कर पाओगे, वरना बैटरी कार में जा सकते हो। तो मिलता हूँ आपको फिर किसी वीडियो में। Bye bye.